डियर स्टूडेंट्स, बीए द्वितीय वर्ष में जो हमारा Geography में सेकंड पेपर है मानव भूगोल, उसकी यूनिट सेकंड में हम प्रजातियों के बारे में अध्ययन कर रहे थे, जिसमें हम प्रजाति क्या होती हैं, इनका वर्गीकरण के आधार, विभिन्न विद्वानों के द्वारा दिए गए वर्गीकरण के बारे में हमने पहले लेक्चर्स में पढ़ लिया है। हमने इससे पूर्व के लेक्चर्स में विभिन्न विद्वानों के द्वारा जो प्रजातियों का वर्गीकरण दिया गया था उसके बारे में अध्ययन किया था। आज हम बात करते हैं जो विश्व की प्रजातियां हैं उनके सामान्य वर्गीकरण के बारे में। विभिन्न विद्वानों ने, विभिन्न मानव शास्त्रियों ने अलग-अलग आधारों पर, किसी ने बालों की बनावट, किसी ने नाक की बनावट, कपाल सूचकांक आदि के आधार पर प्रजातियों का वर्गीकरण प्रस्तुत किया। इन सभी विभिन्न वर्गीकरणों के आधार पर प्रजातियों का एक सामान्य वर्गीकरण हमारे सामने निकल कर के आया, जिसके अंतर्गत भौगोलिक वितरण के आधार पर मानव प्रजातियों को प्रमुख रूप से चार समूहों में रखा गया। ये चारों समूह जो हैं वो विभिन्न क्षेत्रों में मानव पर पड़ने वाले जलवायु के प्रभाव के आधार पर निर्धारित किए गए हैं। यानी ये चारों ही जो प्रजाति समूह हैं उनका वितरण विश्व स्तर पर अलग-अलग जलवायु वाले क्षेत्रों में पाया जाता है। तो इन प्रमुख प्रजातियों के अंतर्गत सबसे पहले हम बात करते हैं नीग्रो या नीग्रोइड प्रजाति समूह के बारे में। ऐसा माना जाता है कि ये जो नीग्रोइड प्रजाति समूह है इसका विकास सबसे पहले हुआ था। यानी सभी मानव शास्त्री ये मानते हैं कि ये जो प्रजाति है वो सबसे पुरानी है और सबसे पहले विकसित हुई प्रजाति है। ये प्रजाति मुख्य रूप से महाद्वीपों के जो अंतिम छोर होते हैं या घने जंगल हैं, मरुस्थलीय क्षेत्र हैं, यानी जो विषम भौगोलिक परिस्थिति वाले क्षेत्र हैं, मुख्य रूप से उन क्षेत्रों में ये प्रजाति समूह मिलता है। यह जो प्रजाति समूह है इसके जो त्वचा होती है उसका रंग बहुत ही ज़्यादा काला होता है, इनका कद छोटा होता है, नाक चौड़ी और चपटी होती है, बाल ऊन की तरह घुंघराले होते हैं और जबड़ा जो होता है वो बाहर की ओर निकला हुआ होता है। जैसा कि आपके सम्मुख एक चित्र है उसमें एक मानव की प्रजाति बताई गई है, इसी तरह की जो है वो नीग्रो प्रजाति प्रमुख रूप से पाई जाती है। नीग्रो प्रजाति के अंतर्गत अगर हम बात करते हैं तो जो नीग्रो प्रजाति है वो मुख्य रूप से अफ्रीकन क्षेत्रों में पाई जाती है। इसकी जो प्रमुख शाखा है वो कौन सी है? अफ्रीकन शाखा है। कुछ मामलों में एशिया और ऑस्ट्रेलिया प्रजाति जो चौथा समूह बांटा गया है वो भी पहले नीग्रो प्रजाति के अंतर्गत ही पढ़ा जाता था, लेकिन मुख्य रूप से ये जो प्रजाति है वो अफ्रीकन शाखा के अंतर्गत आती है, यानी अफ्रीका में इसका बसाव मुख्य रूप से मिलता है।
जैसा कि हम बात करें, सबसे पहले इस अफ्रीकन प्रजाति के अंतर्गत भी जो है वो सबसे पहले आती है मुख्य नीग्रो प्रजाति। ये जो मुख्य नीग्रो प्रजाति है ये मुख्य रूप से अफ्रीका महाद्वीप के पश्चिम में जो सेनेगल नदी है वहाँ से नाइजीरिया के पूर्वी मुहाने तक ये फैली हुई है, यानी इसका जो मेन क्षेत्र है वो सहारा मरुस्थल के दक्षिणी भागों में है। इसके अलावा ये जो मुख्य प्रजाति है ये कांगो नदी बेसिन और जो कैमरून के सघन वन क्षेत्र हैं उनमें इसका विकास जो है वो मुख्य रूप से पाया जाता है। ये जो प्रजाति है इसका औसत कद एक पॉइंट तिहत्तर मीटर है और इसका जो कपालिक परिमिति है यानी कपाल सूचकांक है वो तिहत्तर से पिचहत्तर के मध्य पाया जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं जो दूसरी प्रजाति है वो आती है जंगली नीग्रो प्रजाति, जो कि सेनेगल नदी, सूडान, युगांडा और रोडेशिया क्षेत्रों में जंगलों में निवास करती है। ये प्रजाति का जो जीवन निर्वाह है वो आदिम तरीके से होता है, यानी कि लकड़ियाँ काटना, कंदमूल फल इकट्ठे करना, शिकार करना आदि आदिम तरीके से जीवन यापन करते हैं। इनका कद भी बहुत छोटा होता है, जबड़ा निकला हुआ होता है, होठ मोटे होते हैं, बाल काले तथा घुंघराले होते हैं। ये जो प्रजाति है वो मुख्य रूप से अर्ध हेमेटी प्रजाति के रूप में पाई जाती है, यानी अर्ध हेमेटी प्रजाति का जो है वो इसमें लक्षण देखने को मिलते हैं। तीसरा जो प्रजाति समूह आता है वो आता है नीलोटिक नीग्रो प्रजाति समूह। ये जो नीलोटिक नीग्रो प्रजाति समूह है इसकी उत्पत्ति नीग्रो और हेमेटी दोनों ही प्रजातियों के मध्य संबंधों के कारण हुआ है, यानी कि ये दोनों ही प्रजातियां हैं, इनका जो मिश्रण है वो इसके अंतर्गत देखने को मिलता है। इन दोनों प्रजातियों का मिक्स रूप जो है वो हमारे सामने नैलोटिक प्रजाति के अंतर्गत आया। ये एक वर्णशंकर प्रजाति है। वर्णशंकर का मतलब इसमें दो प्रजातियों के लक्षण देखने को मिलते हैं। ये अधिकतर सूडान और नील नदी के जो क्षेत्र हैं उनमें मुख्य रूप से पाए जाते हैं। इनका सर जो होता है वो लंबा होता है, कद थोड़ा बड़ा होता है और नाक चपटी होती है। इनके लक्षण थोड़े नीग्रो प्रजाति से थोड़े से अलग हो जाते हैं क्योंकि ये दो प्रजातियों के मिश्रण से इनका निर्माण हुआ है। चौथी जो नीग्रोइड प्रजाति के अंतर्गत आती है वह आती है बंटू नीग्रो। बंटू नीग्रो जो है वो अफ्रीका महाद्वीप के दक्षिणी तथा मध्य भागों में पाए जाते हैं और इनके जो शारीरिक लक्षण होते हैं वो भी जो मूल नीग्रो प्रजाति है उससे कुछ अलग रूप में मिलते हैं। इसके बाद आते हैं बुशमैन और हॉन्टेटोट प्रजाति। ये मुख्य रूप से जनजातियों के अंतर्गत हम इसका अध्ययन करते हैं और अफ्रीका के जो कालाहारी मरुस्थल हैं उसमें इसका विकास मुख्य रूप से पाया जाता है। इनकी नाक चौड़ी होती है, चेहरा भी चौड़ा होता है, बाल घुंघराले होते हैं, होठ मोटे होते हैं और त्वचा का रंग जो है वो पीला और भूरा होता है।
इसके बाद जो लास्ट आता है अफ्रीकन समूह में एक वो आता है पिग्मी। पिग्मी जो जाति है वो मुख्य रूप से उनका जो शारीरिक कद होता है वो सबसे छोटा होता है। पिग्मी लोगों का जो औसत कद होता है वो 1.4 मीटर पाया जाता है। ये लोग मुख्य रूप से कांगो बेसिन, मलाया, सुमात्रा, अंडमान द्वीप, फिलीपाइंस तथा न्यूगिनी क्षेत्रों में निवास करते हैं। इनकी त्वचा का रंग जो होता है वो काला होता है, सर छोटा होता है, नाक चपटी होती है और होंठ जो होते हैं वो मोटे होते हैं। तो मुख्य रूप से ये जो छह प्रजातियाँ हैं वो अफ्रीकन शाखा के अंतर्गत आती हैं, यानी इनका जो विकास है, इनका जो निवास है वो अफ्रीकन क्षेत्रों में ही देखने को मिलता है। एक जो हम आगे बात करते हैं तो एक अन्य प्रजाति और हम नीग्रो के अंतर्गत शामिल करते हैं जिसे हम बोलते हैं समुद्री नीग्रो। ये मुख्य रूप से एशियाई समूह के अंतर्गत आती है। ये जो समुद्री नीग्रो हैं इनका जो निवास है वो प्रमुख रूप से अंडमानीस, मलेशिया के सेमांग, फिलीपींस के एडा, न्यूगिनी के तापुरा, तापिरो, पापुआ और न्यूगिनी के पापुआ तथा मेलेनेशियन द्वीप समूह में जो मेलेनेशियन प्रजातियाँ पाई जाती हैं उसको हम इसके अंतर्गत शामिल करते हैं। तो इस तरीके से जो नीग्रो प्रजाति है उसका जो मुख्य विस्तार है यानी मुख्य जो निवास स्थान है वो अफ्रीकन क्षेत्र है। इसके अलावा इस प्रजाति के कुछ जो प्रजाति समूह हैं वो भी देखने को मिलते हैं। और इसके अलावा ये जो नीग्रो प्रजाति है इसका एक अमेरिकन शाखा भी आती है। ये जो अमेरिकन शाखा है वो प्रमुख रूप से अमेरिकन क्षेत्रों में मिलती है। अमेरिकन शाखा जो है उसका विकास तब हुआ था जब अमेरिकन क्षेत्रों में गन्ने और फूल आदि की खेती करने के लिए जो अफ्रीका से नीग्रो लोग थे उनको ले जाया गया था गुलाम बना करके, तब इस प्रजाति का विकास जो है वो अमेरिका में हुआ। तो इस तरीके से जो नीग्रो प्रजाति है वो प्रमुख रूप से कहाँ मिलती है? अफ्रीका में। सेकंड जो हमारी प्रजाति आती है वो आती है मंगोलॉइड प्रजाति। मंगोलॉइड प्रजाति जो है वो पीले भूरे रंग की प्रजाति है और इसका विस्तार मिलता है मुख्य रूप से मध्य व पूर्वी एशियाई क्षेत्रों में। इसके अलावा जो दक्षिणी पूर्वी एशिया है, इंडोनेशिया है, वहाँ पर ऑस्ट्रेलियाई लोगों के साथ संपर्क में आने के कारण इनका रंग कैसा हो गया है? भूरा। वैसे इनका रंग होता है पीला भूरा। ये जो प्रजाति है इसको हम एशियाई अमेरिकी प्रजाति भी कहते हैं क्योंकि मुख्य रूप से जो इसका विस्तार है वो एशिया महाद्वीप के मध्यवर्ती, उत्तरी पूर्वी, दक्षिणी पूर्वी भागों में पाया जाता है। इसके अलावा उत्तरी एवं दक्षिणी अमेरिका तथा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में भी ये लोग निवास करते हैं। मंगोल प्रजाति के अंदर अगर हम उनके लक्षणों की बात करें तो सबसे विशिष्ट लक्षण है इनकी तिरछी आंखें। इनकी जो ऊंचाई होती है वो एक पॉइंट छियासठ मीटर होती है। इसके अलावा इनका कद थोड़ा सा मध्यम ही है तो एक पॉइंट छियासठ मीटर है। सिर का आकार छोटा होता है, सुगठित शरीर है, नाक सपाट है, त्वचा का रंग पीला है और बाल सीधे और काले होते हैं।
निवास क्षेत्रों के आधार पर ये जो प्रजाति है, इसको उत्तरी मंगोलॉइड, दक्षिणी मंगोलॉइड, अमेरिकन इंडियन मंगोलॉइड उप प्रजातियों में बांटा गया है। इसकी जो प्रमुख उप प्रजातियाँ हैं, उसमें सबसे पहली आती है क्लासिक मंगोलॉइड। क्लासिक मंगोलॉइड जो है, वो साइबेरिया के आमुर बेसिन में मिलते हैं। कोरियाक और गोल्डी गिलपाक जो नजातीय समूह है, वो इसके अंतर्गत प्रमुख रूप से आते हैं। इसके बाद जो सेकंड आता है, वो आता है प्राचीन मंगोलॉइड। मतलब क्लासिक मंगोलॉइड जो है, वो तो प्राचीन हो गया, पुराना सबसे पहला मंगोलॉइड हो गया। इसके बाद में हम बात करते हैं प्राचीन मंगोलॉइड के बारे में। इसे हम मूल या मलाया मंगोलॉइड भी कहते हैं। इनका विस्तार मुख्य रूप से मिलता है उत्तरी चीन, मलेशिया व तिब्बत वाले क्षेत्रों में, और ये मूल मंगोलॉइड समूह के अंतर्गत आते हैं। ये क्या होता है, ये जो मंगोलॉइड प्रजाति है वो अलग-अलग छोटे-छोटे कबीलों में निवास करते हैं और इनके जो शारीरिक लक्षण होते हैं वो मंगोलॉइड प्रजाति के जो लक्षण हैं उनसे ही प्रमुख रूप से समानता रखते हैं। कालमुक और कोरियाक प्रजाति कबीले इस वर्ग के अंतर्गत हम सम्मिलित करते हैं। इसके बाद जो अगली प्रजाति आती है मंगोलॉइड में, वो आती है आर्कटिक या इसे एस्कीमाइड प्रजाति भी कहते हैं। ये जो प्रजाति है वो मुख्य रूप से कनाडा के उत्तरी भागों में और साइबेरिया के उत्तरी पूर्वी भागों में निवास करती है। इसके अलावा अलास्का क्षेत्र यानी मुख्य रूप से जो उपध्रुवीय और ध्रुवीय क्षेत्र हैं उनमें इसका विस्तार देखने को मिलता है। ये जो प्रजाति समूह है इनकी आंखें छोटी होती हैं, छोटा सिर होता है, सपाट नाक होती है, लंबे काले बाल होते हैं। इनके अगर कद की बात करें तो कद होता है एक पॉइंट बासठ मीटर और इनका जो कलर होता है वो होता है ताम्रवर्णी यानी तांबे जैसा कलर होता है। इसके अंतर्गत अगर हम बात करें तो एस्किमो, चुकची, याकूत, सैमोइड यानी जितनी भी ध्रुवीय क्षेत्रों में रहने वाली प्रजाति हैं उन्हें इसके अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। मंगोलॉइड प्रजाति के अंतर्गत जो अगली प्रजाति आती है वो आती है अमेरिकन इंडियन या इसे रेड इंडियन प्रजाति भी कहते हैं। इसे अमेरिका महाद्वीप की मूल प्रजाति है। उत्तरी व दक्षिणी अमेरिका में इसका विस्तार मुख्य रूप से देखने को मिलता है। इनके जो शारीरिक लक्षण हैं वो भी मंगोलॉइड प्रजाति जैसे ही हैं। आंखों का रंग भूरा होता है और मैक इनकी आंखें वैसे मंगोलॉइड प्रजाति की जो है वो तिरछी होती हैं, लेकिन इनकी आंखें जो हैं वो थोड़ी तिरछी नहीं होती हैं क्योंकि कॉकेशियन और जो नीग्रो प्रजाति है उनका मिश्रण जो है वो इस प्रजाति के अंतर्गत देखने को मिलता है। अमेरिका में इस प्रजाति का प्रवेश जो है वो बेरिंग सागर से होकर अलास्का में माना गया है। मुख्य रूप से मैक्सिको से अमेजन के उत्तरी व मध्य घाटी क्षेत्रों में जो है इनका विस्तार देखने को मिलता है।
इसके बाद आता है इंडोनेशियन मलय प्रजाति। यह जो प्रजाति है, ये मुख्य रूप से कॉकेशियन और ऑस्ट्रेलाइट प्रजाति के जो तत्व हैं, उनका मिश्रण इसमें देखने को मिलता है और मंगोलियाई प्रजाति का मिश्रण भी। ये मुख्य रूप से चीन के दक्षिणी भाग, हिंद चीन, म्यांमार, थाईलैंड तथा मलाया क्षेत्रों में जो है वो निवास करती है। ये प्रजाति जो है वो एक मिश्रित प्रजाति है, जैसा मैंने पहले भी बताया कि इसमें मंगोल, कॉकेशियन और ऑस्ट्रेलॉइड तीनों प्रजाति के लक्षण मिक्स रूप में मिलते हैं। इनका कद जो होता है वो अपेक्षाकृत छोटा होता है, लगभग 1.55 से एक मीटर, और इनका जो सर होता है वो थोड़ा सा लंबा होता है। इंडोनेशिया मलय प्रजाति जो है उसका विकास उसी, उस प्रजाति से ही जो है वो पॉलिनेशियन प्रजाति का विकास हुआ है। यानी इंडोनेशियन मलय प्रजाति से जो नई नई शाखा बनी, उपशाखा बनी, वो आती है पॉलिनेशियन शाखा। तो इस तरीके से जो मंगोलॉइड प्रजाति है उसके अंतर्गत हम पांच प्रमुख प्रजातियों को शामिल करते हैं और मुख्य रूप से इस प्रजाति का विस्तार एशिया और अमेरिकन क्षेत्रों में मिलता है। तीसरी जो हमारी प्रजाति आती है वो आती है कॉकेशियन प्रजाति। कॉकेशियन प्रजाति जो है वो है एक नवीन प्रजाति, मध्य एशिया में सबसे बाद में ये विकसित हुई है और ये प्रजाति मुख्य रूप से सभी महाद्वीपों में मिलती है। लगभग हमारे विश्व की आधी से ज़्यादा जनसंख्या इसके अंतर्गत सम्मिलित है। इनका कलर कैसा होता है? गोरा, यानी गोरी प्रजाति के अंतर्गत हम इसको शामिल करते हैं। इस प्रजाति की उत्पत्ति की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले इस प्रजाति की उत्पत्ति हुई है यूरोप में, दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिमी एशिया में और उत्तरी अफ्रीका में। इसके बाद धीरे धीरे ये लोग अमेरि-, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के लिए स्थानांतरण कर गए हैं। इनके अगर शारीरिक लक्षणों की बात करें तो इनके त्वचा का रंग होता है गोरा, इसलिए इसे हम श्वेत प्रजाति कहते हैं। इसका जो सिर का बाल होता है वो मुलायम होता है, होंठ बहुत ही ज़्यादा पतले होते हैं। इस ये प्रजाति जो है उसका अगर मूल स्थान की बात करते हैं तो मुख्य रूप से जो कॉकेशस पर्वत है उसके दक्षिण में प्रजाति मिलती है। यह जो प्रजाति है इस प्रजाति के अंतर्गत भी जो है वो तीन शाखाएं आती हैं। जैसे कि एक तो आ जाती है हमारी यूरोपियन शाखा, इसके अलावा अन्य दो शाखाएं भी हैं जिसको इसके अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है, जिसमें एशियाई शाखा भी है और इसके अलावा एशियाई शाखा के अलावा हम इसमें एक तीसरी शाखा को भी सम्मिलित करते हैं जिसमें भूमध्य सागरीय प्रजातियों को भी सम्मिलित किया जाता है। तो जैसा कि पहले जो यूरोपियन शाखा आती है इसकी, उसकी हम बात करते हैं तो उसके तीन उपवर्ग हैं। तीन उपवर्गों के अंतर्गत सबसे पहला उपवर्ग जाता है नार्डिक प्रजाति का। नार्डिक प्रजाति जो है वो यूरोप महाद्वीप के उत्तरी भाग में बाल्टिक सागर के पास Norway, Sweden, Holland, Denmark, Germany, Poland, Britain, उत्तरी जर्मनी तथा रूस में पाई जाने वाली उपशाखा है। ये जो उपशाखा है इसी को हम बाल्टिक नार्डिक प्रजाति भी बोलते हैं। बी एस गुहा के अनुसार इस प्रजाति के लोग जो है वो भारत में भी पाए जाते हैं। इस प्रजाति में आंखें जो होती हैं वो भूरी होती हैं, रंग भी भूरा होता है, सीधी व पतली नाक होती है और इनका कद होता है लंबा। इसमें जो दूसरा उपवर्ग है वो है भूमध्य सागरीय प्रजाति। जो भूमध्य सागरीय प्रजाति है वो मुख्य रूप से भूमध्य सागर के आसपास के जो तटवर्ती क्षेत्र हैं, दक्षिणी यूरोप, पश्चिमी एशिया तथा उत्तरी अफ्रीका में इनका विकास मुख्य रूप से पाया जाता है। भूमध्य सागर के तटवर्ती क्षेत्रों में होने के कारण इसे हम भूमध्य सागरीय प्रजाति कहते हैं। यह कॉकेशियन प्रजाति की जो है वो मुख्य उप प्रजाति है। इसे मेडिटेरेनियन, अटलांटिक मेडिटेरियन और ईरानी अफगानी तीन भागों में बांटा गया है। वर्तमान समय में अगर हम बात करें तो ये प्रजाति मुख्य रूप से भूमध्य सागरीय प्रजाति के आसपास में जो स्पेन है, पुर्तगाल है, इटली, टर्की, मिस्र, उत्तरी अफ्रीका देश, अरब क्षेत्र, भारत के उत्तरी क्षेत्र, कॉकेशियन क्षेत्र, एशिया के मध्यवर्ती भागों में आदि में निवास करती है। तीसरा जो यूरोपियन शाखा के अंतर्गत उपवर्ग आता है वह आता है अल्पाइन उपवर्ग। यूरोप महाद्वीप के मध्यवर्ती और दक्षिण पूर्वी भागों में जो है वो इसका विकास प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। इसके अलावा आल्प्स पर्वत के समीपवर्ती क्षेत्रों में भी मिलती है। इनके बाल सीधे होते हैं, नाक पतली होती है, रंग गोरा होता है। इसको भी पूर्वी शाखा और पश्चिमी शाखा दो भागों में बांटा गया है। तो जैसे कि हम बात करें कि ये तीनों ही जो यूरोपियन शाखा है, मतलब मुख्य रूप से जो यूरोपियन शाखा के अंतर्गत ये तीनों शाखा है, ये मुख्य रूप से उन क्षेत्रों में पाई जाती हैं जहाँ यूरोपीय उपनिवेश स्थापित हुए हैं, यानी इनका केंद्रीकरण यूरोप में। इसके अलावा यूरोप ने अन्य जिन देशों को अपना उपनिवेश बनाया था व्यापार की दृष्टि से या अन्य दृष्टि से, उसके अंतर्गत हम इसे शामिल करते हैं। इसके बाद जो अगली शाखा आती है, यानी यूरोपियन शाखा के बाद में, वो आती है हमारी इंडो ईरानियन शाखा। ये जो इंडो ईरानियन शाखा है ये मुख्य रूप से इराक, ईरान क्षेत्रों में मिलती है। इसके अलावा भारत के पश्चिमोत्तर तथा मध्य भागों में इसका विकास पाया जाता है। इसमें हम शामिल करते हैं आर्मीनाइट प्रजाति को। एक आर्मीनाइट प्रजाति है जो मुख्य रूप से टर्की के अर्मीनिया, यूरोप के दक्षिण पूर्वी भाग और ईरान में निवास करने वाले लोग जो होते हैं उन्हें हम अर्मीनाइट प्रजाति के अंतर्गत पढ़ते हैं। इसके बाद जो तीसरा आता है वो आता है सेमाइट या हेमाइट। ये प्रजाति मुख्य रूप से उत्तरी और उत्तरी पूर्वी अफ्रीका में फैली हुई है। इसके अंतर्गत मोरक्को, अल्जीरिया, ट्यूनीशिया, लीबिया, मिस्र, इथोपिया, सोमालिया, सऊदी अरब, यमन, जॉर्डन आदि क्षेत्रों में जो जनसंख्या है उसको हम इसके अंतर्गत शामिल करते हैं। तो इस तरीके से कॉकेशियन प्रजाति जो है उसकी तीन प्रमुख शाखाएं हो गई। तीन प्रमुख शाखाओं के अलावा ये जो प्रजातियां हैं इसके अंतर्गत अन्य भी प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसमें आती है अर्मीनाइट की हम बात कर चुके हैं, एक आती है पूर्वी बाल्टिक प्रजाति।
जो पूर्वी बाल्टिक प्रजाति है वो जर्मनी, पोलैंड, फिनलैंड और बेलारूस में मिलती है। इस उप प्रजाति का विकास हुआ है नॉर्डिक, अल्पाइन और दिनारिक, इन तीनों प्रजातियों के मिश्रण के बाद में। तो इन तीनों प्रजातियों के जो शारीरिक लक्षण हैं वो इस प्रजाति में देखने को मिलते हैं। इसके बाद जो अगली आती है वो आती है दिनारिक प्रजाति। दिनारिक प्रजाति जो है वो मुख्य रूप से स्विट्जरलैंड से स्लोवाकिया एवं अल्बानिया में निवास करती है। इसके अलावा इनका जो सर होता है वो चौड़ा होता है और अन्य जो इनकी विशेषताएं हैं वो अन्य प्रजातियों के ही समान है। इसके बाद आती है पॉलिनेशियन प्रजाति। पॉलिनेशियन प्रजाति दक्षिण पूर्वी एशिया में जो दक्षिणी प्रशांत महासागर है उसमें स्थित पॉलिनेशिया और माइक्रोनेशिया द्वीपों में निवास करती है। इस प्रजाति में भी भूमध्य सागरीय, मंगोलियन और नीग्रोइड प्रजाति के जो गुण हैं उनका मिश्रण देखने को मिलता है। इनका शारीरिक लक्षणों की बात करें तो सर छोटा होता है, चेहरा चौड़ा होता है, नाक चपटी होती है, रंग गेहुआ होता है और कद मध्यम होता है। इसके बाद आती है इंडो द्रविड़ प्रजाति। इंडो द्रविड़ प्रजाति इसे हम आर्य प्रजाति भी कहते हैं और इसमें नीग्रोइड एवं प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड प्रजाति का सम्मिश्रण देखने को मिलता है। इस प्रजाति के जो लोग हैं वो मुख्य रूप से भारत के दक्षिणी भाग और श्रीलंका में निवास करते हैं। इनका रंग गहरा भूरा होता है, बाल लहरदार और काले होते हैं, सीधी नाक होती है और मध्यम आकार का इनका कद होता है। इसके बाद आती है लैप प्रजाति, जो मुख्य रूप से यूरोप महाद्वीप में जो साइबेरिया के उत्तरी पूर्वी भाग में टुंड्रा क्षेत्र है उसमें निवास करती है। इसके बाद आती है केल्टिक प्रजाति। केल्टिक प्रजाति आइसलैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स में पाई जाती है। इसके बाद जो नेक्स्ट आती है वो आती है आइनू प्रजाति। आइनू प्रजाति उत्तरी जापान की उप प्रजाति है जिसमें मंगोलॉइड प्रजाति के लक्षण भी पाए जाते हैं। इसके अलावा इंडो अफगान और क्लासिकी भूमध्य सागरीय प्रजाति भी आती है जो कि कॉकेशियन प्रजाति के अंतर्गत हम इसका अध्ययन करते हैं। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं जो कॉकेशियन प्रजाति है वो हमारे विश्व में प्रमुख रूप से सभी क्षेत्रों में पाई जाती है। जैसा कि आपके सामने विश्व का एक प्रमुख चित्र दे रखा है जिसमें चारों प्रजातियों को दिखाया गया है। जो छोटे-छोटे गोले हैं डॉट डॉट के, उनके आधार पर नीग्रो प्रजाति को दिखाया गया है जो मुख्य रूप से कहाँ दिखाई गई है, अफ्रीका में। इसके बाद में जो आड़ी लाइन है उसके माध्यम से चौथी प्रजाति जिसका अध्ययन अभी हम करेंगे ऑस्ट्रेलॉइड प्रजाति को दिखाया गया है जो कि मुख्य रूप से ऑस्ट्रेलियाई क्षेत्रों में है। इसके बाद आप इस चित्र में देख सकते हैं सबसे ज्यादा विस्तार कॉकेशॉइड प्रजाति का है जो कि लंबी लाइनों के द्वारा यानी खड़ी लाइनों के द्वारा दिखाई गई है। लगभग सभी क्षेत्रों में जो कॉकेशॉइड प्रजाति है इनका विस्तार आपको देखने को मिल सकता है। इसके बाद में जो आड़ी लाइन है, इन आड़ी लाइनों के माध्यम से मंगोलॉइड जो प्रजाति है उसका विस्तार दिखाया गया है। तो इस तरीके से विश्व के सभी महाद्वीपों में ये चारों जो प्रजाति हैं इसी प्रजाति की जो है वो उप प्रजातियां पाई जाती हैं।
अब प्रजातियों के अंतर्गत हम बात करें तो सबसे लास्ट जो है वो है ऑस्ट्रेलॉइड प्रजाति समूह, जो मुख्य रूप से न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में निवास करते हैं। न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया का जो क्षेत्र है उसे हम सम्मिलित रूप से ओशेनिया भी बोलते हैं, तो यानी इसे ओशेनियाई प्रजाति भी नाम दिया गया है। इसके अगर शारीरिक लक्षणों की बात करते हैं तो इसका रंग गहरा चॉकलेटी और कत्थई होता है, लहरदार घुंघराले बाल होते हैं, चेहरा सकरा और नीचा होता है, काली आंखें होती हैं, होंठ मोटे, जबड़ा आगे की ओर निकला हुआ, सिर लंबा तथा मध्यम से भी अधिक कद इनका होता है। ये जो प्रजाति है वो मुख्य रूप से ऐसा माना जाता है कि मध्य एशिया में विकसित हुई थी, फिर जावा, सेलिब्रीज और तिमोर द्वीपों में होकर ये ऑस्ट्रेलिया चले गए। यानी ऐसा माना गया कि कुछ कुछ जो नीग्रो प्रजाति है उसकी उप प्रजातियां थीं ये, फिर इनको ये ऑस्ट्रेलिया में जब चली गई तो इनको ऑस्ट्रेलॉइड प्रजाति के अंतर्गत अध्ययन किया जाने लगा। इसके अंतर्गत हम प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड उप प्रजाति को भी शामिल करते हैं। ये जो प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड प्रजाति है ये ऑस्ट्रेलॉइड प्रजाति से पहले विकसित हो गई, लेकिन इसके जो शारीरिक लक्षण हैं वो ऑस्ट्रेलॉइड प्रजाति के भी समान हैं, तो इसे हम आधा या प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड प्रजाति कहते हैं। इसके अंतर्गत द्रविड़ प्रजाति जो कि हमारे दक्षिणी भारत में मिलती है, बेदा जो श्रीलंका एवं श्रीलंका में मिलते हैं, उसके बाद आइन व बुरिल जो कि जापान में मिलती हैं, इन प्रजातियों को भी हम सम्मिलित करते हैं। तो इस तरीके से हमारे एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं, अगर मानव प्रजातियों का सामान्य वर्गीकरण पूछा जाता है तो उसके अंतर्गत हम ये चार जो प्रजाति समूह है उसके बारे में वर्णन करेंगे। इसके अलावा विभिन्न विद्वानों के द्वारा जो अलग-अलग वर्गीकरण दिया गया है उसके बारे में पर्टिकुलर पूछा जाता है तो उसके अंतर्गत हम जो विभिन्न विद्वानों के द्वारा वर्गीकरण दिया गया है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो ये जो टॉपिक है हमारा प्रजातियों का वर्गीकरण वो यहाँ पे ख़त्म होता है। इसके बाद में जो नेक्स्ट टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे वो करेंगे भारत में प्रजातियों का वर्गीकरण। Thank you.